हेलो एवरीबॉडी, स्वागत है आप लोग का आज की इस वीडियो में। आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं coast guard जीडी और डीबी एग्जाम का जो पैटर्न है उसके बारे में और सिलेबस के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। टेलीग्राम के बारे में बात कर लेते हैं। telegram channel को ज्वाइन कर लेना क्योंकि पीडीएफ मैं आप लोगों को इधर ही शेयर करता हूं और जितनी भी इंपॉर्टेंट अपडेट रहती है वो भी आप लोगों को टेलीग्राम पर शेयर की जाती है। इसका लिंक आप लोग का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। DEFENCE COMPETITION POINT name है और आप लोग डायरेक्ट जो है सर्च कर कर भी ज्वाइन कर सकते हो telegram channel को। अब फटाफट हम लोग स्टार्ट करते हैं, ठीक है, जीडी और डीबी के लिए। तो पहले हम लोग डीबी को डिस्कस करेंगे क्योंकि डीबी का जो सेक्शन फर्स्ट है, मतलब डीबी का पूरा पेपर सेक्शन फर्स्ट है जीडी के पेपर का, ठीक है। तो पहले हम लोग डीबी को डिस्कस कर लेते हैं इधर, ठीक है। तो अगर हम लोग बात करते हैं, अगर कोई स्टूडेंट टेंथ पास आउट है, ठीक है, मतलब टेंथ कर रखी है आप लोगों ने, तो आप लोग डीबी के लिए जो है एलिजिबल हो, ठीक है। अगर इधर बात करते हैं टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन, अगर आप लोग को जानना है कि कौन कौन एलिजिबल है coast guard पेपर के लिए, ठीक है, और आप लोग का एग्जाम कब होगा, आप लोग के जो है फॉर्म्स कब आएंगे, ठीक है, तो उस वीडियो का लिंक मैं आप लोगों को आई बटन में दे दूंगा, ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं उसके ऊपर में, ठीक है। चलो अब अगर हम लोग बात करते हैं, केवल इसमें एक ही सेक्शन होता है, ठीक है। बोले तो टोटल जो टाइम मिल रहा है वो आप लोगों को 45 मिनट मिल रहा है इस पूरे 60 क्वेश्चंस के लिए, ठीक है। मतलब इसमें अलग-अलग कोई भी सेक्शन नहीं होता, जैसा एयरफोर्स में अलग-अलग होता है, ठीक है। बट अगर हम लोग बात करते हैं क्वेश्चंस में आप लोगों के जो है बताए गए हैं कितने नंबर ऑफ क्वेश्चन कौन से सब्जेक्ट से आ रहे हैं, ठीक है। तो अगर हम लोग बात करते हैं, ठीक है, अगर आप लोग नोटिफिकेशन देखोगे coast guard का तो उसमें सेक्शन बने होंगे, section first, second, third, fourth, fifth, six and seven, ठीक है, इस टाइप से आप लोग के बने होंगे। तो सबके लिए वो अलग अलग है पेपर। जैसे जीडी का पेपर दे रहे हो तो उसमें सेक्शन फर्स्ट और सेकंड, सेक्शन सेकंड को आप लोगों को अटेम्प्ट करना है, then GD के लिए आप लोग एलिजिबल हो। अगर आप लोगों को डीबी के लिए पेपर देना है तो केवल सेक्शन फर्स्ट ही आप लोगों को अटेम्प्ट करना है, ओके। तो पेपर में आप लोगों का इसी हिसाब से आएगा कि आप लोग का अगर डीबी का पेपर दे रहे हो तो केवल एक सेक्शन आएगा और जीडी का पेपर दे रहे हो तो दो सेक्शन आएंगे, section first and section second, ठीक है। अब अगर डीबी की बात कर लेते हैं तो मैथ के जो क्वेश्चन रहते हैं वो 20 क्वेश्चन रहते हैं, साइंस के जो क्वेश्चन रहते हैं वो 10 रहते हैं, इंग्लिश के 15 क्वेश्चन, रीजनिंग के 10 और जीके के 5, ठीक है। तो अगर मैं ओवरऑल बात करूं, अगर आप लोगों को प्रिपरेशन करनी है इस पेपर की, ठीक है, तो उसके लिए आप लोगों को क्या करना पड़ेगा, अपना मैथ, मैथ जो है टेंथ लेवल का स्ट्रॉन्ग कर लो, साइंस अपना थोड़ा स्ट्रॉन्ग कर लो, इंग्लिश कर लो और रीजनिंग कर लो। अगर आप लोग मैथ, इंग्लिश और रीजनिंग इतना अच्छा कर लेते हो कि full out of full marks लेके आ सकते हो, मतलब 45 नंबर लेके आ सकते हो, तो आप लोग इन तीन सब्जेक्ट से ही इस पेपर को क्वालिफाई कर सकते हो, क्योंकि 45 नंबर बहुत अच्छे मार्क्स हैं आप लोगों को ओवरऑल ज्वाइनिंग कराने के लिए, ठीक है। ज्वाइनिंग तक की बात कर रहा हूं मैं, ठीक है। बाकी अगर मैं बात करूं, अगर आप लोग प्रिपरेशन कर रहे हो डीबी की, तो जीके सेक्शन को छुओ ही मत, ठीक है, सीधी बात है। पाँच नंबर का आएगा उसको छोड़ो, उसके चक्कर में आप लोग ये इतने नंबर जो बन रहे हैं, मैथ में बीस, साइंस में दस, इंग्लिश में पंद्रह और रीजनिंग में दस, ये छूट जाएंगे उस चक्कर में, ठीक है। तो मेन फोकस इन चार सब्जेक्ट पे करना अगर आप लोग प्रिपरेशन कर रहे हो डीबी की, ठीक है। अब हम लोग जीडी की बात करते हैं तो जीडी में क्या होता है, एक सौ दस क्वेश्चन होते हैं। एक सौ दस क्वेश्चन कैसे बनते हैं, सेक्शन ए में आप लोग के साठ क्वेश्चन होते हैं और अगर हम लोग सेक्शन बी की बात करें तो इसमें आप लोग के पचास क्वेश्चन होते हैं, ठीक है। अगर हम लोग टाइम लिमिट की बात करते हैं तो इसमें जो टाइम मिलता है वो आप लोगों को पैंतालीस मिनट मिलता है फर्स्ट सेक्शन में। इसमें क्योंकि अलग अलग टाइम आप लोगों को मिलेगा, टोटल टाइम पचहत्तर मिनट होता है पर अलग अलग मिलेगा, पैंतालीस मिनट इसमें मिलेगा और तीस मिनट का टाइम जो आप लोगों को फिजिक्स और मैथमेटिक्स अटेम्प्ट करने में मिलेगा। तो फिजिक्स और मैथमेटिक्स अलग नहीं आएगी, एक ही सेक्शन टू में आप लोगों का पेपर आएगा। पचास क्वेश्चन होंगे, पच्चीस आप लोगों को मैथ के मिलने वाले, पच्चीस आप लोगों को फिजिक्स के मिलने वाले हैं। तो इधर आप लोग देख सकते हो कि फिजिक्स बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल आप लोगों का अदा कर रहा है, ठीक है। मैथमेटिक्स कर रहा है, मतलब ट्वेल्थ और इलेवेंथ लेवल का मैथमेटिक्स और फिजिक्स आप लोगों का अच्छा होना चाहिए। It means देखो सिंपल सी बात है, कॉमन चीज आप लोग की ये है कि अगर आप लोग डिफेंस एग्जाम के लिए प्रिपरेशन कर रहे हो, नेवी हो, एनडीए हो, एयरफोर्स हो या फिर आप लोग का coast guard हो, उधर आप लोगों को इलेवेंथ ट्वेल्थ का मैथमेटिक्स और फिजिक्स ये आप लोगों के पास स्ट्रांग होना चाहिए किसी भी कीमत पर। बाकी आप लोग इंग्लिश और रीजनिंग वगैरह जो होता है वो आप लोगों का नेवी में आता है, ठीक है। और इंग्लिश जो है वो आप लोग के तीनों पेपर में, चारों पेपर में आएगा, ठीक है। और अगर हम लोग बात करते हैं एनडीए में, एनडीए में तो आप लोगों को पता है जो इंग्लिश है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, पूरे दो सौ नंबर की आती है, मतलब कि आप लोग का पास और फेल इंग्लिश ही करा सकता है एनडीए में चाहो तो, ठीक है। वैसे उसमें अलग अलग आप लोगों का पेपर के लिए अलग अलग कट ऑफ जाता है, ये भी याद रखना, ठीक है। जब वीडियो बनाऊंगा तब आप लोगों को सब कुछ समझाऊंगा, ठीक है। बाकी अगर आप लोग चाहते हो कि किसी पर्टिकुलर एग्जाम पर या किसी पर्टिकुलर टॉपिक का वीडियो बने, ठीक है, आप लोग सजेस्ट कर सकते हो कमेंट बॉक्स में, ओके। I hope आप लोगों को समझ में आया होगा जीडी में आप लोग के कैसे कैसे सेक्शन डिवाइड होते हैं और कैसे कैसे आप लोगों के क्वेश्चन आते हैं। देखो सेक्शन फर्स्ट ऑलरेडी डीबी में मैं समझा चुका हूं, तो जीडी में मुझे समझाना नहीं है। और सेक्शन टू की बात करें तो पच्चीस क्वेश्चन मैथ के और पच्चीस आप लोग के फिजिक्स के होंगे, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं मार्किंग पैटर्न की इस ऑनलाइन एग्जाम की। देखो अब जो आप लोग पिछले दो या तीन इंटेक से आप लोग का coast guard ऑनलाइन ही कराया जा रहा है। पहले आप लोग का ऑफलाइन होता था तो ज़्यादा स्टूडेंट देते भी नहीं थे, आप लोग का जो है परसेंटेज बेसिस पर एडमिट कार्ड आता था और एक दिन में सब कुछ हो जाता था। आप लोग का फिजिकल मेडिकल और सॉरी मतलब कि जो इनिशियल मेडिकल होता है वो और रिटन, ठीक है। अब आप उन लोगों ने अच्छा किया है कि पहले आप लोग ऑनलाइन पेपर करा रहे हैं, ठीक है, और फिर उसके बाद आप लोग जो भी आगे स्टेज होने वाली है, जैसे फिजिकल हो गया आप लोग का या मेडिकल हो गया, फिर उसके बाद कराते हैं डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन वगैरह सारी चीजें, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं मार्किंग पैटर्न की। अगर एक क्वेश्चन आप लोग सही करते हैं तो आप लोगों को एक नंबर मिलेगा, ठीक है। अगर आप लोग एक भी क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं करते हो, ठीक है, तो आप लोगों को कोई भी मार्क नहीं मिलेगा। अगर आप लोग उस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करते हो और गलत हो जाता है तो भी आप लोगों को कोई भी मार्क नहीं मिलेगा। अगर हम लोग बाकी एग्जाम की बात करते हैं, आप लोग का एनडीए हो गया, उसमें वन थर्ड आप लोग का नेगेटिव मार्किंग होता है। एयरफोर्स में आप लोग का पॉइंट टू फाइव नेगेटिव मार्किंग होता है, नेवी में point two five negative marking होता है आप लोगों का, ठीक है। तो इधर आप लोगों को फायदा मिल रहा है कि कोई भी नेगेटिव मार्किंग अभी तक तो नहीं है। हो सकता है आगे जाने आगे जाकर जो पेपर होंगे आप लोगों को उसमें नेगेटिव मार्किंग आ जाए, ठीक है। तो ऑटोमेटिकली कट ऑफ पर भी फर्क पड़ेगा, कट ऑफ आप लोगों का कम जाएगा, ठीक है। तो ये आप लोग जान सकते हो कि आप लोगों को कैसे प्रिपरेशन करना है, ठीक है। मैंने आप लोगों को पैटर्न बता दिया है। अगर हम लोग प्रिपरेशन की बात करते हैं, स्ट्रेटजी क्या होना चाहिए, उसके लिए मैं अलग वीडियो बनाऊंगा। इसमें अगर घुसाऊंगा तो थोड़ा वीडियो अलग पाथ पर चला जाएगा, ठीक है। तो कंप्लीट ये मैंने बता दिया। अब मैं बात करता हूँ सिलेबस की, इसका स्क्रीनशॉट खींचना है आप लोगों को और कुछ नहीं करना है, ठीक है। तो अगर हम लोग बात करते हैं तो ये आप लोग का साइंस का सेक्शन है, ठीक है। ये साइंस की चीजें हो जाएंगी, ये मैथमेटिक्स का है, ये मैथमेटिक्स का पार्ट हो गया आप लोग का, ये आप लोग का इंग्लिश का पार्ट हो गया पूरा, ये आप लोग का जनरल अवेयर्स का पार्ट हो गया जो कि ऑलरेडी मैंने बता रखा है। इसको मत करो अगर आप लोग प्रिपरेशन कर रहे हो जीडी या डीबी की, ठीक है। दोनों में ही कोई आप लोगों का रोल अदा नहीं करता है ये, ठीक है। पांच नंबर है केवल, ठीक है। अब पांच नंबर आप लोगों के ऊपर है, आप लोग करना चाहते हो या नहीं करना चाहते हो, ठीक है। अगर ये पांच नंबर नहीं भी लाते हो और बाकियों में बहुत अच्छा कर रहे हो, डेफिनेटली पेपर क्वालिफाई करोगे, ज्वाइनिंग करोगे आप लोग, ठीक है। अब ये आप लोगों के ऊपर डिपेंड है कि आप लोग नेवी डबल एस एस आर और एम आर की तो प्रिपरेशन नहीं कर रहे हो, ठीक है। उधर भी मैंने बताया था, उधर भी आप लोग जनरल अवेयरनेस को छोड़ सकते हो, मतलब जो जीके वाला पार्ट होता है, ज्योग्राफी वगैरह वाला, स्टैटिक जीके और करंट अफेयर वाला, तो उधर भी मैंने बताया। बट अगर आप लोग एयरफोर्स वाई ग्रुप की बात कर रहे हो तो ये इंपॉर्टेंट रोल अदा करेगा, क्योंकि चौदह से पंद्रह क्वेश्चन आएंगे उधर, ठीक है, जो कि आप लोगों का do and die वाला सिचुएशन हो सकता है। Got it. चलो सेक्शन टू की बात करते हैं। तो सेक्शन टू में आप लोग फिजिक्स का इलेवन ट्वेल्थ का आप लोग को दिख रहा होगा ये सिलेबस, और आप लोगों को मैथमेटिक्स का इलेवन ट्वेल्थ का सिलेबस दिख रहा होगा। तो ये सारी चीजें आप लोगों को करनी है, कोई भी बुक खरीद सकते हो आप लोग, चाहो तो ऑनलाइन आप लोगों को जो भी प्रिपरेशन करा रहे हैं उनसे आप लोग जो है कंप्लीट कर सकते हो सिलेबस को, ठीक है, या फिर ऑनलाइन कोर्स कर ही सकते हो, वो आप लोग के ऊपर डिपेंड है, या किसी भी ऑफलाइन कोचिंग में जाके आप लोग जो है पढ़ सकते हो, ठीक है। It's depend on you, आप लोगों को कैसे सिलेबस करना है। बाकी मैं ऑलरेडी आप लोगों को बता चुका हूँ, शायद नहीं बताया अभी मैंने आप लोगों को। देखो एक जून से हम लोग क्लास स्टार्ट करेंगे एनडीए और सीडीएस वाले स्टूडेंट के लिए, ठीक है। तो अगर आप लोग एनडीए के लिए प्रिपरेशन कर रहे हो या सीडीएस के लिए प्रिपरेशन कर रहे हो आप लोग, ठीक है, you can definitely join our class from first of June 2022, okay. आप लोग का क्लास का जो टाइमिंग रहेगा वो एट ए एम रहेगा, क्योंकि अभी हाल फिलहाल में हम लोग क्या कर रहे हैं, इसमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करा रहे हैं एनडीए और सीडीएस के, ठीक है। जैसे ही एनडीए और सीडीएस से हम लोग कंप्लीट कर लेंगे प्रीवियस ईयर, then आप लोगों का नंबर आएगा एयरफोर्स पे, फिर नेवी के प्रीवियस ईयर, फिर coast guard के प्रीवियस ईयर, ऐसे सिलसिला चलता रहेगा आप लोगों का जब तक कोई पेपर नहीं आ जाता, ठीक है। और बाकी उसके बाद हम लोग एक और क्लास स्टार्ट करेंगे जो कि मिक्स प्रैक्टिस का होगा, ठीक है, जिसमें हम लोग मिक्स प्रैक्टिस करेंगे हर एक डिफेंस एग्जाम के लिए, जो कि आप लोगों को पता है ट्वेल्थ लेवल रहेगा या फिर आप लोगों का सीडीएस के लिए, ठीक है। मतलब सीडीएस आप लोग का एक ग्रेजुएशन लेवल एग्जाम है, बाकी सारे आप लोग का ट्वेल्थ लेवल है, एनडीए, नेवी, एयरफोर्स और coast guard, गॉट इट. तो ये आप लोगों को I hope समझ में आ गया होगा। अगर इधर आप लोगों का रेस्पॉन्स अच्छा होता है एटीएम पर, ठीक है, क्योंकि देखो प्रिपरेशन आप लोग को करनी है, जो एनडीए और सीडीएस वाले स्टूडेंट है उनको तो करनी ही करनी है, क्योंकि आप लोग का पेपर है फोर्थ ऑफ सितंबर को, ठीक है, मतलब चार सितंबर को आप लोग का पेपर है दो हज़ार बाईस में। टाइम हम लोग के पास ज्यादा है नहीं, मई निकल चुका है, जून जुलाई अगस्त, मतलब तीन महीना आप लोग के पास है। एग्जैक्ट अगर बोले तो नाइन्टी थ्री डेज है आप लोग के पास या नाइन्टी फोर डेज है आप लोग के पास पेपर के लिए, ठीक है। तो प्रिपरेशन आप लोग का हाई होना चाहिए, गॉट इट.
चलो आई होप आप लोगों को समझ आया होगा जो भी मैंने समझा है, ठीक है। बाकी अगर आप लोगों को कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दिया करो, ठीक है। बाकी एक और चीज आप लोगों से आऊंगा, आप लोग जो है डिफेंस के स्टूडेंट हो तो कमेंट बॉक्स में ये लिखे बिना मत जाना, जय हिंद, ठीक है। कमेंट बॉक्स में जय हिंद लिख देना, ठीक है। अगर कोई डाउट नहीं है, कुछ भी नहीं है आप लोगों के पास कमेंट करने के लिए, तो जय हिंद लिख दिया करो यार। डिफेंस के एग्जाम की, डिफेंस एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, डिफेंस के लिए प्रिपरेशन कर रहे हो, जय हिंद नहीं लिख सकते हो आप लोग, ठीक है। बाकी वीडियो अच्छा लगा है वीडियो को लाइक करोगे, जितना चाहो उतना शेयर करोगे, जितना आप लोग का मन करेगा उतना शेयर करो, ठीक है। एंड telegram channel को ज्वाइन करने के लिए लिंक आप लोग का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, और चैनल को सब्सक्राइब करके रख लेना क्योंकि अपडेट और सारी न्यू क्लासेस आप लोगों को इसी चैनल पर मिलने वाली है, ठीक है। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।